नमस्कार, मैं हूँ रुचि शर्मा। वेब थ्री की तमाम बड़ी खबरें लेकर हाजिर हैं हम। Talk show host Jimmy Kimmel ने बुधवार देर रात पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के एनएफटी प्रोजेक्ट के होल्डर्स को बेवकूफ कहा। ठीक उसी समय सेकेंडरी मार्केट में इन एसेट्स की कीमतें बढ़ गई। एनएफटी प्राइस फ्लोर डेटा के अनुसार Ethereum स्केलिंग नेटवर्क पॉलीगॉन पर बनाए गए ट्रंप डिजिटल ट्रेडिंग कार्ड्स का फ्लोर प्राइस पिछले दिन दुगना होकर 434 डॉलर्स तक पहुंच गया। उस समय के दौरान कलेक्शन से लगभग 90 NFTs ट्रेड की गई। एनएफटी होल्डर्स पर किमेल ने हमले तब किए जब ट्रंप ने अपने मार अ लोगो रिजॉर्ट में एक कार्यक्रम में एनएफटी होल्डर्स की मेजबानी की और वहां कई तरह के प्रो crypto टिप्पणियां की। मैनहट्टन में संभावित रिपब्लिकन उम्मीदवार के चल रहे गुप्त धन मामले का संदर्भ देते हुए किमेल ने कहा, ट्रंप ने आज मुकदमे से अपनी एक दिन की छुट्टी का उपयोग अपनी पिरामिड स्कीम पर ध्यान केंद्रित करने के लिए किया है। उन्होंने अपने एनएफटी खरीदारों वाले सुपर फैंस के लिए मार अ लागो में एक वीआईपी डिनर की मेजबानी की। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। एक एनएफटी ट्रेडर ने हाल ही में स्कैम स्कीम्स की बढ़ती दर के बीच एक फिशिंग अटैक में 145,000 डॉलर से अधिक मूल्य की बोर्ड एप यॉट क्लब NFTs खो दी। ऑन चेन सिक्योरिटी प्लेटफॉर्म पेक्शील्ड ने 9 मई को एक एक्स पोस्ट में गतिविधियों पर ध्यान आकर्षित किया। हमले के परिणाम स्वरूप तीन बीएवाईसी NFTs चोरी की गई। घटना जो 8 मई को 1747 यूटीसी पर शुरू हुई। इस अटैक के दौरान बीएवाईसी 7531 को टैटस.eth से फिशिंग अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया गया। इसके बाद अटैकर ने बीएवाईसी 6736 और बीएवाईसी 2100 को ही एड्रेसेस में भेज दिया। पिंग ड्रेनर के रूप में पहचाना गया ये मलिशियस एक्टर तीन बीएवाईसी NFTs के साथ फरार है और इन NFTs को उसने कुल 48.5 ETH में बेच दिया है, जो 145,000 डॉलर्स के बराबर है। बिक्री प्रमुख एनएफटी मार्केटप्लेस सीपोर्ट और ब्लर पर की गई है। बाकी अहम खबरों के लिए करते हैं विशाखा का रुख।
British multinational television media company ITV Studios metaverse platform Sandbox पर अपना लोकप्रिय शो द वॉइस ला रही है। इस सिंगिंग रियलिटी शो में म्यूजिक सुपरस्टार्स यूके की अगली बेहतरीन आवाज ढूंढने के लिए कोच की भूमिका निभाते हैं। खैर, सिंगिंग रियलिटी शो का पहला वर्चुअल अनुभव डिसेंट्रलैंड पर लॉन्च किया गया था और अब इंटरनेशनल फॉर्मेट एक इमर्सिव गेमिंग एक्सपीरियंस प्राप्त करने के लिए पूरी तरह तैयार है, जो कि सैंडबॉक्स में पॉपुलर सिंगिंग कंपटीशन फॉर्मेट के साथ होगा। वॉइस कोच बैटल नाम का ये इमर्सिव एक्सपीरियंस मुख्य रूप से खिलाड़ियों को सेलिब्रिटी कोचेस के रूप में कार्य करने और शो की फेमस रेड चेयर्स पर बैठने की अनुमति देगा। इतना ही नहीं, कोच बैटल प्लेयर्स को कुछ रोमांचक क्विज भी प्रदान करेगा और उनकी जर्नी द वॉइस पर रियल लाइफ सेलिब्रिटी कोचेस के समान होगी, जो कि एक ब्लाइंड ऑडिशन के साथ शुरू होती है।
अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। यूनाइटेड किंगडम में बसे देश वेल्स ने अपना पहला Metaverse एक्सपीरियंस लॉन्च किया है और अब आप वेल्स को दुनिया के किसी भी कोने से एक्सप्लोर कर सकते हैं। वेल्स में घूमने के लिए उपलब्ध अनुभवों, स्थानों और आकर्षणों की श्रृंखला को प्रदर्शित करके भविष्य के पर्यटकों को प्रेरित करने के लिए विजिट वेल्स द्वारा ये गहन अनुभव तैयार किया गया है। विजिटर्स कई विशेषताओं के माध्यम से देश की संस्कृति और विरासत का स्नैपशॉट देखने के साथ साथ वेल्स इंस्पायर्ड लैंडस्केप को खुद का वर्चुअल वर्जन या एवटार बनाकर देख सकते हैं। आपको बता दें कि इस इमर्सिव एक्सपीरियंस में सभी विजिटर्स को वेल्स के एक हिस्टोरिक कासल में छुपे मैप को ढूंढना होगा और आप वर्चुअल वर्ल्ड में घूमने के लिए केबल कार राइड भी ले सकते हैं। और तो और एक एम्फी थिएटर भी होगा जो कि वेल्स के वाइब्रेंट म्यूजिक और कल्चर को हाईलाइट करेगा। खैर, वेल्स Metaverse में प्रवेश करने वाला कोई भी व्यक्ति क्वेस्ट भी कर सकता है, जिसमें कि एक आइलैंड में छिपे हुए सात ड्रैगन को इकट्ठा करना होगा और साथ ही एक वर्चुअल इंटरैक्टिव जर्नी का प्लान भी बनाना होगा। तो आज के लिए वेब थ्री से जुड़ी खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी ही अपडेट्स के लिए लॉग ऑन करें हमारी वेबसाइट www.3versetv.io पर या फिर स्कैन करें क्यूआर कोड।